आप देखिए मैं नरेंद्र मोदी के खिलाब लड़ता हूँ पूरा देश जानता है पहले यहाँ पे बीजेपी के लोग चाती फिलाए घूम रहे थे जहां देखो पहले नरेंद्र मोदी, अमिच्छा, योगी चाती फिलाए घूम रहे थे चाती फिलाए घूम रहे थे चल की मदद कर रही है और KCR BJP की मदद कर रहा है और इस ड्रामे में तीसरा प्लेयर भी है MIM मैंने अपनी आखों से जाकर इस ब्रश्टाचार के चिन को देखा पूरा का पूरा डैम नीचे धस गया है और लक्ष पानी देने का नहीं था लक्ष चोरी करने का था यह लड़ाई दोराला और प्रजाला तेलंगाना के बीच में है दोराला तेलंगाना आपने 10 साल देखा एक परिवार का राज पूरा का पूरा धन तेलंगाना का धन एक परिवार ने आप से चीना एक लाख करोर रुपिया उन्होंने एक प्रोजेक्ट में आप से चीना इरिगेशन मंत्री थे पूरा का पूरा प्रोजेक्ट बदल दिया कलवेश शर्वम डैम को बिलकुल नए तरीके से बनाया और पूरा का पूरा लक्ष सिर्फ चोरी करने का था मैंने अपनी आँखों से जाकर इस ब्रश्टचार के चिन को देखा प्रोजेक्ट कुछी साल पहले बना और खंबों में अभी से क्रायक आने शुरू हो गए है पूरा का पूरा डैम नीचे धस गया है और लक्ष पानी देने का नहीं था लक्ष चोरी करने का था दूसरी तरफ आपके चीफ मिनिस्टर कंप्यूटराइजेशन की बात करते हैं हमने भी कंप्यूटराइजेशन की बात की थी हमने हैदरबाद बनाया पूरी दुनिया में केलेंगाना का नाम हैदरबाद ने उचा किया है उनके computerization में वो धरनी portal लाते हैं उन्होंने कहा कि जमीन के records को computerize करेंगे मगर सच्चा लक्ष 20 लाक लोगों से जमीन चीनने का था लाकों किसानों से जमीन चीनी और अपने मित्रों को बड़े बड़े उद्योग पतियों को पकड़ा दी पैसे बनाने वाली सारी की सारी ministryya एक परिवार के हाथ में हैं चाहे वो जमीन हो शराब हो रेत हो जहां भी पैसा बनता है वहाँ आपको KCR का परिवार का कोई ना कोई सद्य से मिलेगा दलित बंदू स्कीम में तीन लाक रुपए का कट लेते हैं इनके हैमेले आठ हजार किसानों ने तेलंगाना में आतम हतिया की है कल शाम मैं तेलंगाना के युवाओं से मिला अपना पैसा दे कर लाकों रुपए दे कर वो एक्जाम के त्यारी कर रहे हैं एक्जाम के दिन पता लगता है कि पेपर लीक हो गया मतलब अगर आप केसी आर के मित्र है उसके परिवार के सदस्य है तो आसानी से आप कोई भी एक्जाम पास कर सकते हो मगर अगर आप तेलेंगाने के युवा हो तो बिना पैसे दिये बिना रिश्वत दिये आप ना एक्जाम पास कर सकते हो ना आपको नौकरी मिल सकती है KCR ने सवाल पूछा Congress Party ने क्या किया मैं उनको बताता हूँ Congress Party ने क्या किया KCR जी जिन सडकों पे आप चलते हो वो सडके Congress Party ने बनाई हैं जिस स्कूल और युनिवर्सिटी में आपने पढ़ाई की वो स्कूल और युनिवर्सिटी Congress Party ने बनाई थी और जिस हाइदरबाद से आप रोज करोड़ों रुपया चोरी करते हो वो हाइदरबाद को Congress Party ने तेलंगाना की जनता के साथ बनाया है मगर अजीब सी बात है जो नरेंद्र मोदी कहते हैं वो ही आप कहते हो नरेंद्र मोदी ने भी यही कहा कि Congress Party ने क्या किया के सी आर भी यही कहते हैं Congress Party ने क्या किया लोकसभा में जब भी नरेंद्र मोदी को जरूरत पड़ती है के सी आर पूरी मदद करते हैं चाहे जी एस्टी हो चाहे नोट बंदी हो चाहे किसान के खिलाफ जो कानून बनाए वो हो जमीन अधिकरन बिल हो एक दम कैसे आर मदद करते हैं आप देखिए मैं नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ता हूं पूरा देश जानता है सब लोग जानते हैं चौबिस खेस हैं मेरे खिलाफ पच्पन घंटे पाच दिन के लिए एडी ने मुझसे सवाल पूछें दो बजे रात तक मेरी लोकसभा की सद्यसता रद कर दी मेरा घर चीन लिया तो मेरा आपसे सवाल है अगर केसियार नरेंद्र मोदी के साथ नहीं खड़ा है तो उस पर केसिज क्यों नहीं लगरे उसका घर क्यों नहाई लिया जा रहा उसकी सदस्यता क्यों नहीं रद की जा गरीब व्यक्ति के दिल में मेरा घर है पहले यहां पर बीजेपी के लोग छाती फिलाए घूम रहे थे जहां देखो पहले नरेंद्र मोदी, अमिच चाह, योगी चाहते फिलाए घूम रहे थे चाहती फिलाए घूम रहे थे तेलेंगाना में अमिच चाह ने कहा कि हम OBC Chief Minister ल चार टायर होते हैं, चारों के चारों टायर हमने पंचर कर दिये BJP वाले और फाड़ के फेक दिये, अब BJP क्या कर रही है, पीछे से KCR की मदद कर रही है, और KCR BJP की मदद कर रहा है, और इस ड्रामे में तीसरा प्लेवर भी है, MIM, जहां भी देखो, कॉंग्रेस को तंग कर करने लग जाते हैं, BJP से नहीं लड़ते कभी, असाम में, राजस्तान में, मद्यप्रदेश में, गोवा में, जहां भी कॉंग्रेस BJP के खिलाब लड़ती है, वहां आपको MIM के लोग दिखेंगे, BJP से पूच के टिकेट लगा देंगे अपने, और ये तीनों एक साथ काम कर रहे हैं, जहां भी हमारी सरकार आती है, हम शुरुआत में ही चीफ मिनिस्टर को साफ बता देते हैं, करनाटक में, चतिसगर, राजस्तान, मद्यप्रदेश, हिमाचल, सब जगे, मैंने अपने चीफ मिनिस्टर से एक ही बात कहिए, मैं कहता हूँ, जितना पैसा इन उतना ही पैसा कॉंग्रेस पार्टी की सरकार को वापस गरीबों की जेब में डालना है, इसलिए तेलेंगाना में हमने आपसे छे बड़े वाइदे किये हैं, चुनाओ के एक गंबार, जैसे ही हमारी सरकार बनेगी, वैसे ही हमारी कैबिनेट बैटेगी, सारे के सारे मंत्र बैटेंगे और इन छे वाइदों को हम कानून में बदल देंगे, देखिए सचाई है कि तेलेंगाना के सब लोग जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी चुनाओ जीतने जारी है, और भारी बहुमत से कॉंग्रेस पार्टी चुनाओ यहां पे स्वीप करने जारी है, आप भा रेवन्त रेड़ी चुनाओ लड़ने है, तो रेवन्त को दवा कर जिताना है, यहां पे बियारेस को एक भी वोट ना मिले, रेवन्त को भारी बहुमत से आप सब मिलके जिताईए